ये दुनिया बड़ी ही विचित रहे ये दुनिया जितनी बड़ी है उतनी ही अजीबो गरीब रहस्यों से बड़ी बड़ी है प्रकृति के कई रहस्य आज भी उल्जे हुए है जिने सुलजाने की बहुत कोशिश की गई लेकिन आज तक कोई समादा नहीं निकल पाया एसे ही कुछ अंसुलजे रहस्यों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए चलिए शुरू करते है चीली में घोष्ट टाउन नाम के एक मशुर जगह है जहां एक छे इच का नरकंकाल पाया गया था इस नरकंकाल के दाथ पत्थर जैसे मजबूत थे बहुत रिसर्च करने के बाद ये मान लिया गया था कि ये कंकाल इंसान का ही था लेकिन हिरान करने वाली बाद ये है कि इतने छोटे इंसान के दाथ कैसे हो सकते है इस वज़े से आज भी ये रहस्य उल्जा हुआ है सन 1947 को जून के महिने में मलक्का की खाड़ी से व्यापारिक मार्क से कई जहाज गुजर रहे थे तबी एक SOS संदेश पहुचा कि जहाज के सभी क्रू सदस्यों की मौत हो गई है जब जहाज के सिगनल का सोर्स पहचानते हुए क्रू जहाज की तरफ मर्चंट शिप दे सिल्वल स्टार पहुची तो नजारा हैरान करने वाला था क्रू जहाज के सभी सदस्यों की मौत हो चुकी थी और सभी के शव जहाज पर इधर उधर बिखरे पड़े थे वो द्रश्य इतना भयानक था कि समझ नहीं आ रहा था कि हुआ क्या इंसानों के साथ साथ उस जहाज पर सफर कर रहे कुट्तों को भी मौत हो गई थी हैरानी वाली बात ये है कि किसी के भी शरीर पर कोई जोट के रिशान नहीं मिले यही कारण है कि उनकी मोत का कारण आज भी एक रहस्य बना हुआ है Minnesota Devil's Waterfall The Devil's Gettle नाम के इस जर्णे को रहस्य मई माना जाता है इस जर्णे में दो धाराय गिरती है एक दारा तो सामने धाराओ की तरह बहती है पर दूसरी दारा एक छेद में गिर कर कहीं गायब हो जाती है यह रहस्य आज तक नहीं सुलच पाया है कि यह पानी जाता कहां है The Devil's Gettle नाम के इस छेद में आधी नदी का पानी समा जाता है The Dancing Plague of 1518 1518 में गर्मियों के दिनों में स्ट्रासबर्ग शहर में एक महिला ने सडक पर अचानक से नाचना शुरू कर दिया दिन से रात हो जाती है और रात से दिन पर उसका नाचना बंद नहीं होता एक सब्ता के अंदर अंदर 34 अन्य मेंलाओं ने भी उसके साथ नाचना शुरू कर दिया उन्हें देखकर ऐसा लगता था जिसे कि उनके अंदर किसी आत्मा का वास हो गया हो क्योंकि नाचने की ना तो कोई वज़त ही और ना ही कोई खास मोका एक मेने के अंदर नाचने वाली मेंलाओं की संख्या 400 तक पहुँच गई कई मेंलाओं की हालत खराब होने लगी यहां तक कि कई मेंलाओं की नाचते नाचते मौत हो गई कई धार्मिक पुरोहितों और लोगों को स्थीती पर नियंत्रन लाने के लिए बुलाया गया डोक्टरों और वैक्यानिकों को भी बुलाया गया परन्तु कोई असर नहीं हुआ इस घटना के पीछे कई वज़ब बताई जाती है डेथ वेली के नाम से जानी जाने वाली इस जगह पर सेकड़ों पत्थर मोजूद है इस सुखे मरुस्तल पर अलग-अलग आकार के पत्थर है कुछ पत्थर ऐसे लगते हैं जैसे वो अपनी जगह से खिसकते हुए आगे बटे हैं परन्तु यहां पर किसी भी इंसान या जानवर के जरिये इन पत्थरों को गसिटने का कोई निशान नजर नहीं आता